नमस्कार दोस्तों, डेट आज की देखो 14 अक्टूबर 2024 है। स्वागत है आपका editorial discussion में। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले ना आज का कोट देख लीजिए। एक तरफ देखो हम ना इंफॉर्मेशन में डूब रहे हैं, दूसरी तरफ नॉलेज के लिए भूखे हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ना एक सिंपल एग्जांपल से मैं आपको बताता हूं। आप ना बहुत सारे ऐसे यूट्यूब चैनल्स देखते हो, जैसे ही थोड़ी सी कोई घटना घटी, फॉर एग्जाम्पल ईरान ने मिसाइल लॉन्च कर दी इजराइल के ऊपर, तुरंत के तुरंत उस पर वीडियोस आती हैं, हजारों वीडियोस आती हैं तुरंत के तुरंत, थोड़ी थोड़ी इंफॉर्मेशन वो सारे चैनल्स शेयर करते हैं। ये क्या है? ये एक प्रकार से ना इंफॉर्मेशन ही है, इंफॉर्मेशन का फ्लड है। लेकिन आपने कभी ध्यान दिया उन वीडियोस में ना एनालिसिस नहीं होता, डीप अंडरस्टैंडिंग उन वीडियोस में नहीं होती। तो यही देखो आज की सच्चाई है। आपको ना हजारों टन इंफॉर्मेशन मिलेगी, थोड़ी थोड़ी इंफॉर्मेशन, किसी में दो तीन लाइनें अलग होंगी, बट उस इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग आपको बहुत कम देखने को मिलेगी। प्रोसेसिंग, इंफॉर्मेशन की प्रोसेसिंग से बनती है नॉलेज। इंफॉर्मेशन की जब प्रोसेसिंग होती है, इंफॉर्मेशन को जब हम अप्लाई करते हैं तो उससे बनती है नॉलेज। नॉलेज मतलब विजडम, नॉलेज मतलब क्रिटिकल थिंकिंग, नॉलेज मतलब इशू की डीप समझ। ये देखो बहुत कम देखने को मिलती है और यही काम की है। आज इंफॉर्मेशन फ्लडिंग से हो क्या गया है, समझ नहीं आता कौन सी चीज़ काम की है, कौन सी चीज़ काम की नहीं है। इससे ना टाइम वेस्ट बहुत ज़्यादा हो जाता है। हजारों आर्टिकल्स, हजारों वीडियो, लाखों वीडियोस, आपको न जाने क्या कुछ देखने को मिलेगा। आपके पास टाइम है लिमिटेड, तो इसलिए देखो आप अपनी नॉलेज के लिए जिस भी सोर्स का चुनाव करें ना, सोच समझ के चुनाव करें। ऐसा ना हो वो सोर्स आपको सिर्फ इंफॉर्मेशन दे रहा है लेकिन नॉलेज की कमी है। आज देखो तीन इश्यूज हम डिस्कस करेंगे, तीनों के तीनों the hindu के हैं। सबसे पहले आर्टिकल डिस्कस करेंगे रेल सेफ्टी से संबंधित। दूसरा आर्टिकल आज हम डिस्कस करेंगे RTI एक्ट से संबंधित, बीसवें साल में एंटर कर गया RTI. और तीसरा, एक तरफ चाइना दूसरी तरफ क्वाड, दोनों के बीच में इंडिया को स्ट्रेटेजिक बैलेंसिंग की आवश्यकता है। तीनों आर्टिकल्स आज के the hindu के ही हैं। चौथा हम स्टैटिक डिस्कस करेंगे, कौन सा? मेडिकल टूरिज्म से संबंधित। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा अवेयरनेस है। जैसे देखो editorial discussion अपना डेली मेंस इनिशिएटिव है, उसी प्रकार से देखो प्रीलिम के लिए भी एक अपना इनिशिएटिव है करंट अफेयर प्लस। इसमें देखो डेली बेसिस पे एक घंटे की वीडियो होती है। शुरुआत के आधे घंटे प्रीलिम के current affairs होते हैं, जैसे ये सारे current affairs आज हम डिस्कस करेंगे। फिर दूसरे हाफ में आधे घंटे में हम स्टैटिक डिस्कस करते हैं, जैसे आज इन्फ्लेशन का बचा हुआ पार्ट हम डिस्कस करेंगे। एक हफ्ते में जो डिस्कस होता है उसका टेस्ट होता है, फिर मंथली बेसिस पे टेस्ट होता है। रिवीजन के लिए आपको नोट्स मिलते हैं, current affair, current affair revise करने के लिए आपको वीकली नोट्स मिलते हैं। बहुत कुछ है।
तो मतलब प्रीलिम पे फोकस करता हुआ हमारा ये डेली इनिशिएटिव है और आप इसे ज्वाइन कर सकते हो। एक घंटा आप निकालिए इस इनिशिएटिव के लिए, काफ़ी बढ़िया इनिशिएटिव है। तो चलिए अब डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन में first important article railway safety से संबंधित है। आप सिलेबस में जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से, इंफ्रास्ट्रक्चर टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? एक और रेल एक्सीडेंट। 11 अक्टूबर को एक ट्रेन मैसूरू से दरभंगा जा रही थी और उसका देखो चेन्नई के पास में एक्सीडेंट हो गया। अच्छी बात यह रही, गनीमत ये रही कि जान का कोई नुकसान नहीं हुआ। लेकिन देखो राइटर ये बोलते हैं, जान का नुकसान नहीं हुआ, इससे देखो जो सीरियसनेस है ट्रेन एक्सीडेंट की कम नहीं हो जाती। आप इस एक्सीडेंट को ना रिसेंट पास्ट में हुए बहुत सारे एक्सीडेंट से कनेक्ट कीजिए। हाल फिलहाल में देखो पिछले एक साल में बहुत सारे ट्रेन एक्सीडेंट्स हुए हैं जहां कुछ एक्सपर्ट्स इन एक्सीडेंट्स को इंफ्रास्ट्रक्चर इश्यूज से कनेक्ट कर रहे हैं कि इंडियन रेलवे अपने आप को ना मॉडर्नाइज नहीं कर रही है। रेलवे ट्रैक्स पे कंजेशन काफी ज्यादा बढ़ गया है, सिग्नल सिस्टम मॉडर्नाइज्ड नहीं है, इस वजह से ये जो एक्सीडेंट्स हैं लगातार हो रहे हैं। बट दूसरी तरफ देखो गवर्नमेंट इन एक्सीडेंट्स को टेररिस्ट एक्टिविटीज से भी कनेक्ट कर रही है। अभी जो ये एक्सीडेंट हुआ ना मैसूरू दरभंगा ट्रेन का, इसमें देखो सरकार का ये कहना है, इंडियन रेलवे का ये कहना है, ड्राइवर को ना सिग्नल था मेन लाइन में जाने का, लेकिन ड्राइवर ट्रेन को ले गया लूप लाइन में। जो लूप लाइन होती है ना वो एक प्रकार से पार्किंग लाइन होती है। जैसे ये सिंगल लाइन है, ये सिंगल ट्रैक है और ये साइड में यहां पे मान लीजिए आप ये है लूप लाइन। अब दो ट्रेन एक ट्रैक पे चल रही हैं तो ना जो पीछे ट्रेन चल रही है ना उसको स्पेस देना है आगे जाने के लिए। जो ट्रेन आगे चल रही है ना वो यहां पे आके पार्क हो जाती है, फिर जो पीछे वाली ट्रेन है ना वो एकदम सीधा निकल जाती है आगे। तो रास्ता देने के लिए होती है ये लूप लाइन, एक प्रकार से गाड़ियों को पार्क करने के लिए होती है। अब हुआ ये, ये जो, ये जो मसूर, मैसूरू दरभंगा ट्रेन थी ना, इसको सिग्नल था कि आप सीधा जाओ, मेन लाइन में जाओ, बट ये चला गई, ये ट्रेन चली गई लूप लाइन में और यहां पे ना एक मालगाड़ी गुड्स ट्रेन ऑलरेडी मौजूद थी, दोनों की आपस में टक्कर हो गई और तेरह जो बोगीज थी इस ट्रेन की डीरेल हो गई। यहां पे देखो बहुत सारे इशू से इमर्ज होके आते हैं। जैसे सबसे पहले है कवच सिस्टम। कवच सिस्टम क्या है? ये देखो ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन है। ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन मतलब देखो जैसे दो ट्रेन्स एक ट्रैक पर आ गई तो फिर ऑटोमेटिक ब्रेक लग जाएंगे इस कवच सिस्टम के कारण।
इसके अलावा जैसे किसी ट्रेन ने ना सिग्नल को ओवररन कर दिया, मतलब सिग्नल तोड़ के ट्रेन आगे चली गई सिग्नल को वायलेट करके, तो ऑटोमेटिक ब्रेक लग जाएंगे। कोई ट्रेन अगर ओवर स्पीडिंग कर रही है तो भी ऑटोमेटिक ब्रेक लग जाएंगे। इवन ड्राइवर को सूचित कर दिया जाएगा, अपने आप ड्राइवर को इंफॉर्मेशन चली जाएगी कि आपने ये किया है। तो ये कवच सिस्टम देखो बढ़िया है ट्रेन कोलिजन्स को रोकने में, बट दिक्कत ये है अभी तक ना पूरे रेल नेटवर्क में ना कवच सिस्टम को इंप्लीमेंट नहीं किया जा सका है। राइटर बोलते हैं देखो रेलवे जितना इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्ट कर रही है ना उसका दो परसेंट लगेगा हर साल, और दस सालों के अंदर अंदर ना ये कवच सिस्टम पूरे रेल नेटवर्क में इंप्लीमेंट हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन ये उठता है क्या इस कवच सिस्टम के इंप्लीमेंट होने के बाद रेल एक्सीडेंट रुक जाएंगे? ये देखो देखने वाली बात होगी, क्योंकि बात यहां पे सिर्फ कवच की नहीं है, टेक्नोलॉजी से आगे जाके भी हमें चीजों को देखना होगा अगर हमें सेफ्टी इंश्योर करनी है तो। जैसे एक इशू है लोको पायलट्स की वर्किंग कंडीशंस का। जैसे अभी इस एक्सीडेंट्स में बोला जा रहा है कि ये ना मानवीय भूल के कारण हुआ, ह्यूमन एरर है कि ड्राइवर को मेन लूप, मेन लाइन पे गाड़ी रखनी थी, लूप लाइन में नहीं ले जानी थी, लेकिन वो लूप लाइन में ले गया। लेकिन राइटर ये बोलते हैं देखो सारा जो दोष है ना ड्राइवर्स का नहीं है, लोको पायलट्स का नहीं है, वो भी काफ़ी ख़राब कंडीशंस में काम करते हैं। एक न्यूज़ पब्लिश हुई थी कि उनके लिए ठीक से विश्राम करने की फैसिलिटी नहीं है, इवन इंजन में टॉयलेट नहीं होता, तो वो काफ़ी ख़राब कंडीशंस में लोको पायलट्स काम करते हैं, उनकी वर्किंग कंडीशंस को इंप्रूव करने की आवश्यकता है। नेक्स्ट पॉइंट में राइटर ये बोलते हैं जो एग्जिस्टिंग सिग्नल सिस्टम है ना इसमें भी देखो रिफॉर्म की आवश्यकता है, क्योंकि अभी तो रेलवे के द्वारा बोल दिया गया है कि ड्राइवर की गलती है, लेकिन देखो देखना चाहिए कि वास्तव में सिग्नल सिस्टम में भी माल फंक्शन हुआ या नहीं हुआ। सिग्नल सिस्टम भी काफ़ी पुराना हो गया है हमारे देश में, तो रेलवेज को ना सिग्नल सिस्टम में भी सुधार लाना चाहिए अब। फिर इसके बाद में राइटर कुछ जनरल पॉइंट्स देते हैं, इंडियन रेलवे क्या इकोनॉमिक चैलेंजेस फेस कर रही है। जैसे रेलवेज का ना रेवेन्यू ग्रोथ नहीं हो रहा है, इसलिए इंडियन रेलवे सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट होती जा रही है अपने बजट के लिए, मतलब खुद से पैसा नहीं कमा पा रही है इंडियन रेलवे। और जो ऑलरेडी रूट्स बने हुए हैं जैसे दिल्ली मुंबई, दिल्ली प्रयागराज, ये देखो ओवर यूटिलाइज्ड हैं, मतलब नया ट्रैक हमने बहुत कम बिछाया है, इस वजह से ऑलरेडी जो ट्रैक है ना वो ओवर यूटिलाइज्ड है, काफ़ी कंजेशन देखने को मिलता है ट्रैक्स पे। और इंडियन रेलवेज अपनी कमाई के लिए ना फ्रीट पे डिपेंडेंट है, मालगाड़ियां रेवेन्यू देती हैं इंडियन रेलवे को, बाकी देखो पैसेंजर ट्रेन्स वगैरह ये इंडियन रेलवेज को रेवेन्यू नहीं देती बल्कि ये घाटे में चलती हैं। तो यहाँ पे ना क्रॉस सब्सिडाइजेशन देखने को मिलता है, मालगाड़ियां इंडियन रेलवे को मुनाफा देती हैं और उस मुनाफे का इस्तेमाल करती है इंडियन रेलवे पैसेंजर गाड़ियां चलाने के लिए, क्योंकि वहां पे होता है लॉस। लेकिन एक कंसर्न ये है उस लॉस की भरपाई करने के लिए ना इंडियन रेलवे क्या करती है, मालगाड़ियों में भी ना रेट काफ़ी हाई रखती है। और अब इंडियन रेलवे को मिल रहा है टफ कंपटीशन दूसरे ट्रांसपोर्ट के मीडियम से। जैसे देखो रोड है, सिंपल सा रोड से ट्रांसपोर्ट है। अभी ना हमारे देश में पिछले कुछ सालों में ना सड़कों का जाल काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया है, तो ना इंडियन रेलवेज को ना रोड सेक्टर से भी काफ़ी टफ चैलेंज मिल रहा है। हुआ क्या था, कोविड नाइन्टीन की जब महामारी आई थी ना, तो उस समय इंडियन रेलवे का जो मार्केट शेयर है ना वो काफ़ी प्रभावित हुआ था। ट्रेन्स बंद हो गई थी, आपको याद होगा बुरी तरह से। लेकिन देखो महामारी तो खत्म हो गई, बट इंडियन रेवन इंडियन रेलवे का जो शेयर था ना, मार्केट शेयर फ्रीट में और दूसरी चीज़ों में, वो अभी भी कोविड के पहले वाले समय पे नहीं आ सका है। यानी इंडियन रेलवे का जो शेयर, मार्केट शेयर है चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करने में, वो काफ़ी कम हो गया है कोविड के बाद। लास्ट में राइटर बताते हैं क्या करना चाहिए सरकार को। सरकार को देखो ड्यूल अप्रोच अपनानी चाहिए। पहला तो सेफ्टी मेजर्स को ज़्यादा अच्छे से इंप्लीमेंट करें, और दूसरा अगर सरकार बोल रही है कि टेररिस्ट एक्टिविटीज़ जिम्मेदार हो सकती हैं तो इनका देखो कंप्लीटली बढ़िया ढंग से जांच की जाए। फिर तो सरकार को और भी ज़बरदस्त एक्शन लेने की आवश्यकता है अगर टेरर एक्टिविटीज़ के चलते कुछ रेल एक्सीडेंट्स हुए हैं तो। फिर राइटर बोलते हैं इंडियन रेलवेज को ना बैलेंस्ड अप्रोच अपनाने की आवश्यकता है। एक तरफ सेफ्टी इंश्योर करे, दूसरी तरफ मॉडर्नाइजेशन पे ध्यान दे, और तीसरी तरफ इकोनॉमिक वाइबिलिटी भी, खुद का पैसा खुद कमाए, सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर कम से कम डिपेंडेंट रहे बजट एलोकेशन के लिए। और सबसे लास्ट में है लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी। सरकार ना ट्रांसपेरेंसी जरूर बरते, मतलब जितने एक्सीडेंट हुए हैं सरकार बताए जरूर ढंग से कौन सा एक्सीडेंट किस रीजन की वजह से हुआ है, तो इस चीज में ट्रांसपेरेंसी जरूर होनी चाहिए। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया रेल सेफ्टी से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो RTI से संबंधित है। सिलेबस में ना जीएस पेपर टू गवर्नेंस में ना सीधा सीधा टॉपिक है RTI. इसके अलावा देखो इवन आप जीएस पेपर फोर एथिक्स से भी इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो 2005 में RTI आया था, तो अब 20वां साल स्टार्ट हो चुका है, अगले साल तो पूरे 20 साल हो जाएंगे RTI को आए। RTI ने ना पिछले 20 सालों में बहुत बढ़िया काम किया है इंडियन सिटीजन्स को पावर देने में। जैसे देखो अपने लिए बेसिक राइट्स की मांग करना हो, जैसे पीडीएस के तहत जनता को अनाज मिलता है, फूड ग्रेन मिलते हैं, उसमें करप्शन को उजागर करना हो, सड़कों में करप्शन को उजागर करना हो, या फिर देखो इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम का किस प्रकार से मिसयूज हुआ, इन सब चीजों में ना RTI ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। RTI की सहायता से जनता जो है पावर में बैठे लोगों की जवाबदेही फिक्स कर सकती है। और इसी वजह से देखो अप्रोक्सीमेटली हमारे देश में ना 60 लाख 6 मिलियन एप्लीकेशंस RTI वाली फाइल होती हैं।
लेकिन देखो अब ना राइटर कुछ चैलेंजेस बताती है RTI के इंप्लीमेंटेशन से संबंधित। RTI के इंप्लीमेंटेशन में चैलेंज ये आ रहा है, एक तो इस कानून को कमजोर किया जा रहा है। अभी हम डिस्कस भी करेंगे कि एक अमेंडमेंट लाके कैसे RTI एक्ट को कमजोर किया गया। इवन देखो वो लोग जो RTI फाइल करते हैं उनको भी काफ़ी बैकलैश का सामना करना पड़ता है। बहुत सारे RTI एक्टिविस्ट की हत्या कर दी गई है, बहुत सारे RTI एक्टिविस्ट के ऊपर फर्जी केस दर्ज करवा दिए गए पावरफुल लोगों के द्वारा। नेक्स्ट, सरकार ना देखो इंफॉर्मेशन कमीशन की जिम्मेदारी RTI एक्ट को इंप्लीमेंट करने की है और फाइनल जो अपील जाती है वो भी इंफॉर्मेशन कमीशन के पास जाती है। बट देखो इंफॉर्मेशन कमीशन में अपॉइंटमेंट होती है इंफॉर्मेशन कमिश्नर की, लेकिन विभिन्न राज्यों की सरकारें या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट है इंफॉर्मेशन कमिश्नर को अपॉइंट ही नहीं करती, पोस्ट जो है इंफॉर्मेशन कमीशन में खाली पड़ी रहती है। तो इस प्रकार भी RTI एक्ट कमजोर हो रहा है। मतलब इंफॉर्मेशन कमीशन में कमिश्नर की पोस्ट है, खाली पड़ी है, अपॉइंटमेंट ही नहीं हो रही है तीन तीन चार से चार चार साल से। तो इस वजह से देखो बैकलॉग जो है केसेस का, पेंडेंसी जो है वो बढ़ती जा रही है। ये देखो इंफॉर्मेशन कमीशंस में बैकलॉग्स काफी तेजी से इंक्रीज हुए हैं। तो एक प्रकार से सुप्रीम कोर्ट कहता है कि जब देखो इतना इतना केसेस की पेंडेंसी होगी इंफॉर्मेशन कमीशन के सामने तो तो RTI फिर एक एक्ट नहीं है, ये तो डेड लेटर के समान हो गया है। मतलब आप इनडायरेक्टली RTI को इंप्लीमेंट ही नहीं कर रहे हो, सप्रेस कर रहे हो आप RTI को इनडायरेक्टली, डायरेक्टली नहीं कर रहे हो, इनडायरेक्टली कर रहे हो। इंफॉर्मेशन कमीशन से संबंधित क्या इशू है हमारे देश में? देखो अभी 29 इंफॉर्मेशन कमीशन हैं, जिसमें से देखो 7 इंफॉर्मेशन कमीशन ऐसे 29 में से जो देखो डिफंक्ट थे, मतलब उन इंफॉर्मेशन कमीशंस में इंफॉर्मेशनल कमिश्नर थे ही नहीं, काम ही नहीं कर रहे थे। सोच के देखो इतना इंपॉर्टेंट काम RTI को इंप्लीमेंट करने में इंफॉर्मेशन कमीशन का, लेकिन 29 में से 7 इंफॉर्मेशन कमीशन ऐसे 2023 में देखो अलग अलग समय पे उनमें एक भी इंफॉर्मेशन कमिश्नर काम नहीं कर रहा था। झारखंड कमीशन 4 सालों तक लगातार नॉन फंक्शनल रहा। त्रिपुरा इंफॉर्मेशन कमीशन 3 साल तक नॉन फंक्शनल रहा। तेलंगाना 1.5 साल तक पूरी तरह से नॉन फंक्शनल रहा। महाराष्ट्र कमीशन में अभी ना जैसे 11 पोस्ट हैं इंफॉर्मेशन कमिश्नर की, लेकिन आज भी 11 में से 6 खाली पड़ी हैं। 1 लाख से ज्यादा केसेस पेंडिंग है महाराष्ट्र इंफॉर्मेशन कमीशन के सामने। और सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, ये सेंट्रल लेवल पे, इनकी देखो 11 में से 8 पोस्ट वैकेंट पड़ी है। और तो और इवन देखो 2015 के बाद से सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन में ना कभी भी इंफॉर्मेशन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट नहीं हुई जब तक कोर्ट ने आदेश नहीं दिया। यानी बार बार सिटीजन्स को ना कोर्ट में जाना पड़ता है और कोर्ट आदेश देती है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि भैया प्लीज प्लीज आप सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन में इंफॉर्मेशन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट कर दो, तब जाके फिर central government central information commission में अपॉइंटमेंट करती है और बावजूद उसके अभी भी 11 में से 8 पोस्ट वैकेंट हैं। और देखो इवन जब भी नियुक्ति होती है ना, तब भी सरकार क्या करती है, रिटायर्ड जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उनको लगा देती है या फिर ऐसे लोगों को इंफॉर्मेशन कमिश्नर बना देती है। सरकार को पता है कि ये बनने के बाद ये हमारी ही फेवर करेंगे, हमने इनको जॉब दी है। इस वजह से रिजल्ट पता क्या निकलता है, इस वजह से होता ये है सरकार अपनी पसंद के लोगों को इंफॉर्मेशन कमिश्नर पे लगाती है ना, ज़्यादातर समय रिटायर्ड गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, तो वो क्या करते हैं, वो ना पेनल्टी लगाते ही नहीं हैं। मतलब चाहे डिले हो जाए कुछ हो जाए, वो कुछ नहीं करते, पेनल्टी नहीं लगाते। तो फिर देखो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में ना डर खत्म हो गया है। डर मतलब कि एक निश्चित टाइम फ्रेम में RTI का जवाब देना है। अब उनको डर खत्म हो गया है क्योंकि इंफॉर्मेशन कमीशन ने पेनल्टी लगाना बहुत कम कर दिया है, तो उनके मन में कोई भय नहीं है कि हम इंफॉर्मेशन नहीं डिस्क्लोज करेंगे तो हमारे ऊपर पेनल्टी लगाएगा इंफॉर्मेशन कमिश्नर। नहीं, अभी हमारे देश में टोटल जानते हो कितनी अपील्स पेंडिंग है? 4 लाख से ज़्यादा इंफॉर्मेशन कमीशन के सामने हमारे देश में अपील्स अभी भी ना पेंडिंग है। अगर बिहार में या छत्तीसगढ़ में कोई अपील फाइल करेगा ना तो उसका समाधान पता कब निकलेगा? 2029 में, 5 साल बाद। बताओ क्या तो ये एक्ट रह गया अभी, इंप्लीमेंटेशन तो बहुत ही पुअर है इसका। अच्छा एक्ट था RTI यार। इसके बाद नेक्स्ट इश्यू बताते हैं राइटर्स। 2019 में ना, 2019 में RTI एक्ट में एक अमेंडमेंट आया। अमेंडमेंट ने ना सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दे दी कि सेंट्रल गवर्नमेंट अब ना कितना कार्यकाल होगा इंफॉर्मेशन कमिश्नर का, क्या सैलरी होगी, क्या पेंशन मिलेगी और रिटायरमेंट के बाद में क्या-क्या सुविधाएं मिलेंगी, ये सब कुछ डिसाइड किया जा सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। अब आप एक बात बताओ, जब इतनी पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में होगी इनका इंफॉर्मेशन कमिश्नर वालों का भाग्य डिसाइड करने की कि सैलरी भी सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड कर रही है, पेंशन भी यही डिसाइड कर रही है, तो इंफॉर्मेशन कमिश्नर तो इनको अपीज करने की कोशिश करेंगे ना सेंट्रल गवर्नमेंट को, इंडिपेंडेंट होकर थोड़ी ना काम कर सकेंगे। इंफॉर्मेशन कमीशन की माई बाप तो सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई, तो डर डर के बेचारे काम करेंगे, अरे भाई हमें तो इनसे सुविधा लेनी है। तो इसलिए इंडिपेंडेंट होकर इंफॉर्मेशन कमिश्नर नहीं काम कर पाएंगे। ये अमेंडमेंट एक्ट गलत था, उस समय काफी विरोध हुआ था, लेकिन फिर भी पास हो गया। नेक्स्ट पॉइंट, और कैसे कमजोर करने की कोशिश की जा रही है? देखो पहले ना RTI एक्ट में एक प्रोविजन हुआ करता था कि आप पर्सनल इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज नहीं कर सकते और कुछ रीजंस बताए गए थे। अगर देखो पर्सनल इंफॉर्मेशन का ना किसी पब्लिक एक्टिविटी से कोई लेना देना नहीं हो, इस प्रकार के 2-3 रीजन बताए गए थे, तो ऐसे केसेस में पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं डिस्क्लोज की जा सकती। बट देखो 2023 में ना एक एक्ट आया जिसका नाम था digital personal data protection act 2023। अब इसमें ना साफ साफ बोल दिया गया RTI एक्ट को अमेंड करके कि भाई पर्सनल इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करना ही नहीं है, चाहे पर्सनल इंफॉर्मेशन का लेना देना हो पब्लिक एक्टिविटी से तो भी पर्सनल इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करना ही नहीं है। पॉइंट समझे आप? RTI एक्ट में यह बोला गया था कि पर्सनल इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज नहीं कर सकते और रीजन बताए गए थे कि अगर पर्सनल इंफॉर्मेशन का पब्लिक एक्टिविटी से कोई लेना देना नहीं है, अगर पब्लिक इशू है तो पर्सनल इंफॉर्मेशन को रिलीज किया जा सकता है। बट ये 2023 में digital personal data protection act आया तो इसने RTI एक्ट को और कमजोर कर दिया और ये बोला कि आप किसी भी सूरत में पर्सनल इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज नहीं कर सकते, चाहे पब्लिक इशू इन्वॉल्व हो तो भी। मतलब RTI एक्ट और कमजोर हुआ। फिर देखो एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन हुआ करता था RTI में कि जनता को ना वो सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी इस RTI एक्ट में जिस इंफॉर्मेशन के लिए ना एमपी और एमएलए एलिजिबल हैं। कितना बढ़िया पॉइंट था, लेकिन इसको भी डिलीट कर दिया गया। अब ये पॉइंट नहीं है RTI एक्ट में कि जनता उतनी इंफॉर्मेशन की हकदार होगी जितनी इंफॉर्मेशन के लिए एमपी एमएलए एलिजिबल हैं। अब हटा दिया गया है ये प्रोविजन। फिर नेक्स्ट बात की जाती है RTI यूजर्स को थ्रेट स्कीम। सौ से ज़्यादा लोग मारे गए हैं RTI एक्ट यूज करने के लिए, हजारों लोगों पे हमला हुआ है, धमकियां मिली हैं, झूठे केस दर्ज करवाए गए हैं। इन एक्टिविस्ट को बचाने के लिए ना विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन एक्ट 2024 ये आया था, बट आज तक आज तक सेंट्रल गवर्नमेंट ना हिम्मत नहीं जुटा सकी इस एक्ट को इंप्लीमेंट करने का। इस एक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए ना रूल्स बनाने थे, बट बहुत ज़्यादा आलस है सेंट्रल गवर्नमेंट को, अभी तक रूल्स नहीं बनाए 2014 के बाद से। एक्ट बन गया लेकिन इंप्लीमेंट करने के लिए रूल्स अभी तक नहीं बने हैं। नेक्स्ट है इंप्लीकेशंस फॉर डेमोक्रेसी। लास्ट में कंक्लूजन में राइटर ये बोलती है, देखो एक्ट बहुत बढ़िया है, जनता और सिटीजन्स के बीच में रिलेशनशिप को ट्रांसफॉर्म कर दिया था इस एक्ट ने। जनता सरकार की जवाबदेही तय कर सकती थी, पावर आ गई थी जनता के हाथ में। लेकिन देखो इस एक्ट को कमजोर करना मतलब डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी को कमजोर करने के समान है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, एक तरफ चाइना और दूसरी तरफ क्वाड, दोनों के बीच में इंडिया की फॉरेन पॉलिसी की स्ट्रेटेजिक बैलेंसिंग से संबंधित है। अपना सिलेबस में GS paper two India and neighbourhood relations IR से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो सितंबर 2024 में ना क्वाड की मीटिंग हुई यूएस में।
ये जो क्वाड की मीटिंग थी ना, इस मीटिंग में क्वाड ना एक सिक्योरिटी अलायंस के तौर पे इमर्ज होके आया। राइटर एम के नारायणन है इस आर्टिकल के, वो बोलते हैं देखो ये मीटिंग क्वाड की अब तक की सबसे इंपॉर्टेंट मीटिंग थी। इस मीटिंग में ना वैसे डायरेक्टली चाइना के बारे में कुछ नहीं बोला गया, लेकिन देखो क्वाड जो इनिशिएटिव है ना वो एक सिक्योरिटी अलायंस के तौर पे इमर्ज होके आया। इंडिया ने वैसे मना किया है कि क्वाड एक मिलिट्री अलायंस नहीं है, बट जिस प्रकार की बातें की गई बिना बिना चाइना के नाम लिए, साफ साफ लग रहा था कि इस इनिशिएटिव का मकसद चाइना को चेकमेट करना ही है। आज के समय में देखो इंडिया चाइना के अगेंस्ट यूएस की साइड और क्वाड में ज़्यादा मजबूती से खड़ा दिखाई देता है। अगर देखो बात करें ना इंडिया चाइना रिलेशंस की, ऐसा नहीं है कि इंडिया चाइना रिलेशंस में स्टालमेट है, रिलेशंस आगे नहीं बढ़ रहे हैं, बल्कि रिलेशंस खराब हो रहे हैं, डेट्यूरेट हो रहे हैं। जैसे गलवान वैली में अभी भी दोनों देशों की फोर्सेस आमने सामने हैं। डेपसांग प्लेन्स और डेमचोक दोनों जगहों पे अभी तक नेगोशिएशन चल रहा है डिसएंगेज करने के लिए कि दोनों देशों की फोर्सेस पीछे हट जाएं इन दोनों पॉइंट्स पे, बट अभी कोई फाइनल एग्रीमेंट नहीं हुआ है। लद्दाख में भी फ्रिक्शनल पॉइंट्स जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जहां पे पहले इंडिया की फोर्सेस पेट्रोलिंग करती थी, बट अब पेट्रोलिंग नहीं कर पा रही हैं। हमारे आर्मी चीफ ने ना हाल ही में स्टेटमेंट दी कि लद्दाख रीजन में जो सिचुएशन है ना स्टेबल है बट सेंसिटिव है। तो इंडिया लद्दाख में सिचुएशन को देखो हल्के में नहीं ले रहा है। आर्मी ने वहां पे विजिलेंस इंक्रीज कर दी है और काफ़ी अलग अलग तरह के हथियारों को वहां पे डिप्लॉय किया गया है। देखो जैसे नई long range missiles, heavy artillery, howitzer, rocket system, मतलब बहुत कुछ हैवी वेपनरी वहां पे डिप्लॉय की गई है। बट इन सब स्टेप से ना चाइना ऐसा दिखाता है कि हम चिंतित नहीं हैं, हमारा बजट इतना ज़्यादा है कि हम इंडिया की चुनौती को सीरियस नहीं लेते हैं, आसानी से इसे हैंडल कर लेंगे। तो चाइना की अप्रोच में ना एरोगेंस दिखती है और चाइना देखो जाना चाहता है अपनी अप्रोच में सरप्राइजेस देने में। जैसे आपको याद होगा 1962 वार, उम्मीद नहीं थी चाइना हमला कर देगा, बट चाइना ने सरप्राइज दिया और इंडिया के ऊपर अटैक कर दिया। तो चाइना सरप्राइजेस देने के लिए जाना जाता है, इसी वजह से इंडिया कोशिश है, सावधान होकर चल रहा है, सेंसिटिव है सिचुएशन, हमारे आर्मी चीफ भी बोल रहे हैं। देखो पिछले कुछ सालों में आप देखोगे ना, जैसे अभी राष्ट्रपति हैं चाइना के शी जिनपिंग, शी जिनपिंग के कार्यकाल में ना चाइना अपने पड़ोसी देशों के साथ में रिश्तों को टेस्ट करता रहता है कि सामने वाला देश, हमारा पड़ोसी देश किस प्रकार से रिप्लाई करेगा।
इवन 2017 में शी जिनपिंग जो चाइना के राष्ट्रपति हैं, इन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि आज का जो चाइना है वो डेन जियोपिंग के समय में जो चाइना था उससे बहुत अलग है। 2021 में उन्होंने वार्निंग दी कि जो भी बाहर का देश एक्सटर्नल फोर्स चाइना को बुलिंग करने की कोशिश करेगा, चाइना को दबाने की कोशिश करेगा, उसका करारा जवाब दिया जाएगा। फिर 2022 में सीपीसी कांग्रेस की मीटिंग हुई वहां पे चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी की, तो इसमें भी चाइना का ना एग्रेसिव नेशनलिज्म देखने को मिला। तो चाइना देखो अपनी अप्रोच में बहुत एग्रेसिव हो गया है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। और इंडिया की क्या अप्रोच है मैंने आपको बता ही दिया, सावधानी वाली अप्रोच है इंडिया की। यहां पे राइटर देखो एक पॉइंट रेज करते हैं, मेन पॉइंट उनके आर्टिकल का यही है कि ना चाइना इंडिया के साथ ना बॉर्डर डिस्प्यूट को ज्यादा बड़ा डिस्प्यूट मानता नहीं है। इवन चाइना को भी अंदर से पता है कि हमारे जो क्लेम्स है ना, जैसे ये लद्दाख रीजन हमारा है या फिर अरुणाचल प्रदेश में ये एरिया हमारा है, चाइना को पता है इस चीज़ का कि पुराने मैप्स पे हमारे ये क्लेम्स हैं और कॉन्क्रीट नहीं है ये मैप्स। लेकिन हाँ, चाइना अपने क्लेम्स को गिव अप करने के लिए तैयार नहीं है। तो इसलिए चाइना ना इंडिया के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट को रिलेटिवली उतना बड़ा नहीं मानता है। बट ये राइटर का व्यू है देखो, बट जो ये इंडो पैसिफिक रीजन में खास करके चाइना सी में कुछ आइलैंड्स को लेकर डिस्प्यूट है, वहां पे यूएस बाकी देशों के साथ लामबंदी कर रहा है चाइना को कंटेन करने के लिए, इसे चाइना ज्यादा सीरियस थ्रेट मानता है। ये राइटर का व्यू है। ये देखो, बॉर्डर इशू इंडिया के साथ चाइना के लिए बड़ा इशू नहीं है, चाइना के लिए बड़ा इशू है पैसिफिक, इंडो पैसिफिक रीजन में, खास करके इस साउथ चाइना सी में, ईस्ट चाइना सी में जो आइलैंड्स को लेकर डिस्प्यूट है वो डिस्प्यूट्स, और वहां पे यूएस की अपने दोस्तों के साथ में लामबंदी चाइना को कंटेन करने के लिए, चाइना को दबाने के लिए, ये चाइना, इसे चाइना एक बड़ी चुनौती मानता है। तो अब राइटर का व्यू देखो ये है, इंडिया ना अब क्वाड में ज्यादा मजबूती से खड़ा दिखाई दे रहा है और चाइना क्वाड को एक सीरियस थ्रेट मानता है। इस वजह से ना इंडिया चाइना के रिलेशंस और ज्यादा खराब हो हो सकते हैं। अभी जो क्वाड का समिट ऑर्गेनाइज हुआ था ना यूएस में, इसमें विल्मिंगटन डिक्लेरेशन थी, डिक्लेरेशन तो नहीं थी कुछ खास, लेकिन थोड़ा बहुत जो भी बोला गया तो उसमें ना उससे एक बात साबित हो गई कि क्वाड बेशक बोले ना क्वाड के मेंबर कंट्रीज की एक डिफेंस अलायंस है, बट है एक्चुअल में ये डिफेंस अलायंस ही। तो देखो इंडिया क्वाड का पार्ट है, क्वाड इनडायरेक्टली चाइना को कंटेन करने के लिए है, तो इससे ना चाइना इंडिया से और ज़्यादा चिढ़ जाएगा।
तो राइटर अपनी एक सलाह देते हैं भारत को, वो कहते हैं कि इंडिया को ना रॉन्ग सिग्नल्स अवॉइड करने चाहिए। इंडिया अगर वास्तव में चाहता है कि क्वाड एक मिलिट्री अलायंस ना बने तो इंडिया को अपने आप को क्वाड से थोड़ा अलग करना चाहिए। डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन हमें चाइना के साथ में छोड़नी चाहिए, हमें एक बैलेंस इस्टेब्लिश करना चाहिए। बैलेंस मतलब कि एक तरफ देखो चाइना के राष्ट्रपति जो मीठी मीठी बातें करते हैं, गोली देते हैं कि मानवता का शेयर्ड फ्यूचर होना चाहिए, और इसके अलावा दूसरी तरफ वेस्ट का व्यू है कि चाइना का जो राइज है ग्लोबल फ्यूचर के लिए अच्छा नहीं है। दोनों जो व्यू है वो एक्सट्रीम है। चाइना के राष्ट्रपति वो बोल रहे हैं हाँ मानवता का शेयर्ड फ्यूचर होना चाहिए, ये बहुत आइडियल बात है, जबकि वेस्ट जो बोल रहा है कि चाइना का राइज मानवता के लिए खराब चीज़ है, ग्लोबल फ्यूचर के लिए खराब चीज़ है, ये भी एक्सट्रीम व्यू है। तो इंडिया को ना दोनों के बीच में रहना चाहिए, ना तो इंडिया ज़्यादा यूएस और वेस्ट के साथ खड़ा दिखाई दे और ना ही इंडिया चाइना की मीठी मीठी बातों में आए। हमें अपनी फॉरेन पॉलिसी में स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी बरतनी चाहिए, अपने इंटरेस्ट और सिक्योरिटी को देखते हुए फैसले लेने चाहिए। तो ये राइटर का व्यू है इस आर्टिकल में। इसके बाद एक स्टेटिक जो हम डेली रिवाइज करते हैं, जीएस पेपर थ्री इंडियन इकोनॉमी का स्टेटिक है मेडिकल टूरिज्म। मेडिकल टूरिज्म मतलब देखो विदेशी मरीजों का देश में आना इलाज करवाने के लिए। ये लोग अपने देश से बाहर इलाज के लिए भारत जब आते हैं ना, तो मतलब वो मेडिकल टूरिज्म के लिए आ रहे हैं। क्यों आते हैं भारत? रीजन देखो साफ है, सस्ता इलाज, कम इंतजार और बेहतर सुविधा। तीन चीजों की वजह से भारत में आते हैं और इंडिया मेडिकल टूरिज्म के मामले में एक टॉप कंट्री बनता जा रहा है। ये देखो छियालीस देशों में इंडिया की रैंकिंग है टेंथ, और इंडिया की जो टूरी, टूरिज्म इंडस्ट्री है ना वो देखो तीन बिलियन डॉलर्स की है। हर साल लाखों लोग इंडिया में आते हैं इलाज करवाने के लिए। अब इसके बाद आता है मेडिकल टूरिज्म के मामले में इंडिया की ताकत क्या है। ताकत वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल्स जैसे देखो Apollo, Fortis, Medanta, highly qualified doctors, AIIMS या फिर दूसरे जो बढ़िया मेडिकल कॉलेजेस हैं वहां से पास आउट डॉक्टर्स, सस्ता इलाज। यूएस से इंडिया में जो इलाज है ना 65 से लेकर 90 परसेंट तक सस्ता है। इसके अलावा अब जैसे यूके में एक मरीज को कोई सर्जरी करवानी है ना, हिप रिप्लेसमेंट करवाना है, तो बहुत इंतजार करना पड़ता है। इंडिया में वो hip replacement one by tenth cost में हो जाता है और इंतजार भी नहीं है। तो एक यूके का सिटीजन फिर इंडिया में आ जाएगा अपना हिप रिप्लेसमेंट के लिए। लेकिन देखो मेडिकल टूरिज्म में ना चुनौतियां भी हैं, इश्यूज भी हैं। सबसे पहले लैंग्वेज की दिक्कत है, मरीजों को ना समझने में दिक्कत आती है। दूसरा, क्वालिटी का डिफरेंस है। हर हॉस्पिटल में देखो एक जैसी क्वालिटी नहीं है, कुछ हॉस्पिटल्स में क्वालिटी ख़राब भी है और लीगल इश्यूज भी हैं। हर देश के देखो अलग रूल्स हैं, तो उस वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। एथिकल गाइडलाइंस अलग अलग हैं अलग अलग देशों में, हॉस्पिटल्स में, इंडिया में एथिकल गाइडलाइंस अलग हैं, लीगल गाइडलाइंस अलग हैं। और दूर दराज के इलाकों में देखो ट्रांसपोर्ट की भी दिक्कत है। अब फेमस जो सिटीज़ हैं हमारे देश में वहाँ पे तो ट्रांसपोर्ट अच्छा है, बट दूस मान लो टीयर टू सिटीज़ हैं, वहाँ पे कोई मरीज़ आता है इलाज करवाने के लिए तो ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था उतनी अच्छी नहीं है। अब बात आती है सरकार क्या कर रही है मेडिकल टूरिज्म को बूस्ट करने के लिए। एक सौ छप्पन देशों के साथ हमने देखो ई मेडिकल वीजा की ई मेडिकल वीजा के लिए एग्रीमेंट साइन किया है। आयुष वीजा अलग से सरकार देती है, जैसे आयुर्वेद, योग, इन सब के लिए। National strategy for medical tourism ये सरकार ने लॉन्च की। इसके अलावा एक पोर्टल लॉन्च किया अलग से, हील इन इंडिया प्रोग्राम, ये विदेशी मरीजों के लिए डिजिटल पोर्टल है। फिर है देखो मल्टीलिंगुअल वेबसाइट, मतलब ऐसी वेबसाइट सरकार ने बनाई है विदेशी मरीजों के लिए जो अलग अलग लैंग्वेजेस में एक्सेस की जा सकती हैं, जैसे देखो अरबिक, रशियन, फ्रेंच, इन सब लैंग्वेजेस में, ताकि मेडिकल टूरिज्म वाले मरीजों को सारी इंफॉर्मेशन मिले अपनी लैंग्वेज में, हेल्थ संबंधित सारी इंफॉर्मेशन मिले इंडिया में अपनी लैंग्वेज में। वे फॉरवर्ड में क्या कहा जाता है? वे फॉरवर्ड में देखो ये बोला जाता है हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया करो और जो हेल्थ केयर सर्विस प्रोवाइडर हैं जैसे डॉक्टर, नर्स, उनकी ट्रेनिंग पे और ज़्यादा ध्यान दो और एक्सेप्शनल कस्टमर सर्विस प्रोवाइड करोगे तो बाहर से देशों से और ज़्यादा मरीज आएंगे। और देखो हमारे हॉस्पिटल्स को ना ग्लोबली एक्नोलेज्ड क्वालिटी सर्टिफिकेट लेने चाहिए और उनको एडवर्टाइज करना चाहिए ताकि क्वालिटी के बारे में विदेशी मरीजों को पता लगे। फिर देखो रीजनल ट्रैवल इंडस्ट्री के साथ मिलकर काम करना चाहिए हॉस्पिटल्स को, ताकि पैकेज वगैरह दिए जा सके कि लोग घूमने भी आएँ और इलाज भी करवा लें। नेक्स्ट, जो विदेशी मरीज हैं पहले उनको ना थोड़ा मौका दो, वो वहाँ पे अपने देश में ही बैठ के टेली कंसल्टेशन कर सकें और फिर वो जब श्योर हो जाएं जब भारत में आएँ इलाज करवाने के लिए, और कस्टमर के जो मतलब पेशेंट्स के जो टेस्टिमोनियल वगैरह हैं वो शेयर किए जाएं, तो ये सब काम किए जा सकते हैं। अब जल्दी से दो तीन मिनट में रिवाइज कर लेते हैं। रेलवे वाला आर्टिकल हमने डिस्कस किया था, शुरू में रिसेंट एक्सीडेंट्स की बात की, कवच प्रोटेक्शन सिस्टम की बात की, कैसे ये कवच प्रोटेक्शन सिस्टम एक्सीडेंट्स रोक सकता है। दस साल लगेंगे, दो परसेंट जितना रेलवे खर्च करता है अपने कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर पे उसका लगेगा हर साल दो परसेंट। और फिर लेकिन कवच सिस्टम से आगे बढ़ने की आवश्यकता है, स्टाफ के लिए वर्किंग कंडीशंस इंप्रूव करो, सिग्नल सिस्टम इंप्रूव करो। रेलवे की रेवेन्यू ग्रोथ काफ़ी स्लो है, सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंडेंट होता जा रहा है, ट्रैक ओवर यूटिलाइज्ड है, कोल फ्रीट के ऊपर डिपेंडेंट है रेलवे की, और लेकिन अभी कोयला के ऊपर सरकार की डिपेंडेंस कम होती जा रही है क्योंकि पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट को इंप्लीमेंट करना है, एमिशन कम करना है। कोविड के बाद से रेलवे ने अपना जो मार्केट शेयर है वो रिकवर नहीं किया। सरकार के लिए बोला गया, हमने डिस्कस किया, एक तरफ काउंटर टेररिज्म इन्वेस्टिगेशन करो, दूसरी तरफ ट्रांसपेरेंसी लेके आओ, सेफ्टी अप्रोच और मॉडर्नाइजेशन दोनों में बैलेंस इस्टेब्लिश करो। तो इस प्रकार से हमने ये माइंड मैप के थ्रू डिस्कस कर लिया। फिर ये RTI वाला आर्टिकल हमने डिस्कस किया था। बीस साल, बीसवें साल में RTI एंटर कर गया है। बहुत बढ़िया कानून है सिटीजन्स को पावर देने के लिए। बहुत सारे करप्शन स्कैंडल उजागर हुए जैसे इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम, लेकिन कमज़ोर किया जा रहा है, इसका इंप्लीमेंटेशन काफ़ी वीक है। जो यूजर्स इसे यूज़ करते हैं उनके ऊपर हमले हुए हैं, मारा गया है। सरकार एक्ट को कमज़ोर कर रही है अमेंडमेंट करके, और इंफॉर्मेशन कमीशन में इन जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स हैं उनकी नियुक्ति नहीं की जा रही। ये सारा डेटा हमने डिस्कस किया कि कई जगहों पे, जैसे झारखंड में तो चार साल हो गए इंफॉर्मेशन कमिश्नर अपॉइंट नहीं है और काम ही नहीं कर रहा है information commission. Central information commission में भी ग्यारह में से आठ पोस्ट खाली हैं। फिर ये हमने डिस्कस किया कि बार बार जनता को कोर्ट में जाना पड़ता है ताकि वो सेंट्रल गवर्नमेंट को आदेश दें इंफॉर्मेशन कमिश्नर अपॉइंट करने के लिए। इंफॉर्मेशन कमीशन काम नहीं कर रहे हैं, इस वजह से चार लाख अपील्स पेंडिंग है इंफॉर्मेशन कमीशन के सामने और 95% केसेस में पेनल्टी नहीं लगाई जाती। इस वजह से डर खत्म हो गया है कि हाँ RTI को अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं करेंगे तो हमारे ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी, वो डर खत्म हो गया है। 2019 में अमेंडमेंट एक्ट सरकार लेके आई, RTI को कमज़ोर कर दिया। पहले ये था कि सिर्फ वो पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं दी जा सकती जिसका पब्लिक इशू से लेना देना नहीं है, बट अब digital protection data protection act आया तो इसमें बोल दिया गया सारी इन्फॉर्मेशन, सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन कोई भी हो शेयर नहीं की जा सकती। पहले प्रोविजन ये था कि एमपी एमएलए के बराबर सिटीजन्स की पावर होगी इन्फॉर्मेशन मांगने में, ये भी हटा दिया। फिर इतने लोग मारे गए हैं, लास्ट में हमने डिस्कस किया RTI को कमजोर करना मतलब डेमोक्रेसी को कमजोर करना। ये क्वेश्चन देखो आपको RTI से संबंधित अटेम्प्ट करना है, 250 वर्ड्स में इस क्वेश्चन का आंसर देना है, 15 मार्क्स का ये क्वेश्चन है। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कल मिलते हैं फिर से एक नई डिस्कशन के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़िए। Thank you, thank you very much for discussion.